तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। देखो ये एक अच्छा ऐसा ऐसा क्वेश्चन है कि लगभग देखो मैं ray optics के सारे सोल्यूशन अपलोड कर दिया हूँ, कम से कम अगर तुम उतना देख लोगे तो तुम्हारा जो है वो यार नीट में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो तुम फिजिक्स में, ठीक है। Time taken by sunlight to pass through a window of glass, एक ग्लास है, this is the glass slab है, और इस ग्लास स्लैब की जो थिकनेस है, थिकनेस कितना है, 4 मिलीमीटर है, ठीक ना। तो इसकी अगर थिकनेस 4 मिलीमीटर है, whose refractive index is two by three, मतलब इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे दिया हुआ है दैट इज थ्री बाई टू। तो ये कहता है कि अगर एक लाइट रे यहाँ से पास होती है, a light ray is passing from this to side this, ठीक है ना, नॉर्मली डाल दिया मैं, तो अगर ऐसे चली जाती है तो पॉइंट ए जब ग्लास में इंटर की है और जो पॉइंट बी जब ग्लास से एग्जिट की है, तो पॉइंट ए और बी में, ए से बी तक जाने में क्या पूछा है, टाइम कितना लगा होगा। तो देखो time is equal to simply distance upon, यहाँ से होता है डिस्टेंस अपान यहाँ से स्पीड, ठीक है ना, और ये जो है ये यहाँ से टाइम की वैल्यू है। तो time is equal to distance upon distance. जब यहाँ से ए से बी तक जाएगी तो डिस्टेंस जो है वो थिकनेस होगा टी और स्पीड भी होगी। हम सबको पता है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो सी बाई वी होता है, तो यहाँ से B is equal to C times mu आ जाएगा। तो यहाँ से तुम देखोगे तो यहाँ से म्यू टी अपान सी आ जाएगा। अब कुछ नहीं करना है कि इस फार्मूले में डायरेक्ट वैल्यू रख देना है। तो म्यू की वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है, तो म्यू कितना बोलो थ्री बाई टू, और यहाँ से थिकनेस 4 मिलीमीटर है, मिलीमीटर मतलब 10 की पावर माइनस थ्री मीटर और थ्री इंटू टेन की पावर एट एस आई में, ठीक है। तो जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो ये 3 से 3 ये कट जाएगा और ये 2 टाइम्स कट जाएगा, और यहाँ से 2 यहाँ 8 और 3 11 माइनस इलेवन सेकेंड, इतना टू इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन सेकेंड, मतलब ये अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। Thank you, bye bye, take care.